2018 में मैं खुद थाइरोइड की बिमारी से पिड़ी थी थाइरोइड की बिमारी और 2018 में क्या हुआ दोस्तों 2018 में एक दम अचानक मेरा वजन बहुत बढ़ गया अचानक मैं बहुत मोटी हो गई मुझे समझ नहीं आया हो क्यों ऐसा रहा है मैं आप हैरान रह जाएंगे अगर आप 2018 में मुझे देखते शायद आप मुझे पहचान ना पाते एक महीने में मेरा वजन लगवग 15 से 16 कीलो बढ़ गया था और मैं बहुत हैरान परिशान होगी थी कि मेरे साथ हो क्या रहा है मेरे पैरों में दर्द होता था जब मैं सुब स OH zandभणा को सकता है आपको हाइपो थाईरोइडिस बढ़ तो में रहा है स्व« को ये यह जब तैस्ट करवाए और जब ने टेस्ट करवाए तो था ERAअरॉड मेरा जादा निकला जब thyroid जादा निकला मैं डॉक्टर के पास गई जब डॉक्टर के पास गई डॉक्टर ने बोला बेटा आपका TSH जो thyroid का test होता है TSH वो बहुत जादा है आपका TSH जादा है तो कोई बात नहीं हम थोड़ी दवाई से शुरुआत करेंगे तो उन्होंने थोड़ी दवाई उससे उन्होंने शुरू किया लगबग 82 kg मेरा वजन हो चुका था आप मेरे test report में देख सकते हैं जो वीडियो में ये screen पर आपके सामने है 82 kg मेरा weight हो चुका था तो डॉक्टर ने जब मेरी medication स्टार्ट कर दी तब मेरा वजन automatic कम होने लगा मैंने बहुत सारी exercise भी की बहु मुझे पतला तो होना ही है मुझे इतना मोटा तो नहीं रहना पूरी जिंदगी लेकिन जब मैं पतली भी हो गई फिर भी ये मेरी जो दवाई है 75 mg तक जो पहुँच चुकी थी वो 100 mg तक पहुँच गई यानि मेरे डॉक्टर ने ये मेरी दवाई के dosage बढ़ा दी उन्हो ने कहा कि बेटा हम 50 mg से शुरू हुए थे फिर उन्हें तीन महीने बाद मुझे 75 पर डाल दिया फिर 100 mg पर डाल दिया और उन्होंने मुझे समझाया कि बेटा देखो ये thyroid नाम की बिमारी है आपकी बॉड़ी एक तरहां का हॉर्मोन है वो नहीं बना रही तो आपको बेट पूरी जिंदगी वो हॉर्मोन आर्टिफिशली अपने अंदर डालना होगा यानि कि वो दवाई खाने पड़ेगी 100 mg में इतना थाइरोइड आपको इतना ही नहीं है आपको हर महीने मेरे पास आना है यहीं पर ब्लड टेस्ट करवाना है बाहर से ब्लड टेस्ट करवा के म अगर आपने बाहर से ब्लड टेस्ट करवाया तो मैं उसे मानूंगा नी आपने मेरी लाब में ब्लड टेस्ट करवाना है फिर मैं देखूंगा कि आपकी दवाई के डोजेज चेंज होने वाली है या नहीं चेंज होने वाली उस हिसाब से मैं डोजेज को घटाऊंगा गोली खानी पड़ती है, परी बाबु जी कह रहे है, उन को मीरे साथ चल रही थी दोहजार अठ्रा तो मुझे कही न था कि मुझे तो भाई इस बीमारी से चुटकारा पाना है लेकिन जब मैं इस पर study करती थी जब मैं इस पर बात करती थी तो समझ में आता था किसी से भी बात करती थी किसी भी डॉक्टर डाइटीशन से पूछती थी वो मौलते थे कि कोई बात नहीं गोली तो हनी एंसुबा रिसर्च करती रहती थी कि कैसे थाइरोड जैसी बीमारी के कुद्रती उक्चार मुझे मिल सकें जिससे मैं अपने थाइरोड ग्लाइन को एक्टिवेट करके इस बीमारी से छुटकारा पा सकूँ तो दोस्तों मैंने कहीं पढ़ लिया कि अखरोट का तेल अगर गले पे उसकी मसाज की जाए तो उससे थाइरोड ग्लाइन अक्टिव हो जाता है कई तरह के योगा आसन्स मैंने सीखे जिससे थाइरोड ग्लाइन अक्टिव हो जाए लेकिन इतना कुछ करने के बावजूद भी इतना डाइट पे कंट्रोल भी मैंने किया इतना कुछ किया लेकिन फिर भी मेरा मेरी जो दवाई है थाइरोकसिन सौ एमजी उससे पीछा छोट नहीं रहा था एक महीना हर महीने जो मैं डॉक्टर की विजिट पे जाती थी उससे पीछा छोटणी रहा था जो मुझे ब्लड टेस्ट करवाने पड़ते थे वो भी मेरी जिन्दगी का हिस्सा बन चुका था ये दबाई मेरा पीछा छोड नहीं रही थी लेकिन मैंने हार नहीं मानी मैंने मैं लगातर रीसर्च करती रही पढ़ती रही और मैंने एक ऐसा natural solution ढूंड ही लिया जो thyroid को manage करने में बहुत ही effective है जो बहुत ही natural है जिसका कोई side effect नहीं है और वो इस लाइलाज बिमारी से छुटकारा दिलवा सकता है और वो natural antioxidant जिसे मैंने ढूंडा वो है gamma originol अब gamma original के बारे में किसी ने पहली बार अगर सुना हो वो एक बार hand raise करें क्योंकि इंडिया में आजकल gamma original बहुत जधा famous हो रहा है बहुत लोग इसके बारे में जान रहे है तो सुमन जी ने gamma original पहली बार सुना है ॢईपी यादफजी का hand raise आय है वो ने भी गामा ओरिजनौल पहली बार, अनीता देवी जी ने गामा ओरिजनौल पहली बार सुना है, इवन हमारे बीच में एक डॉक्टर भी है, उन्होंने भी पहली बार सुना है, सुरिंदर कुमार जी ने पहली बार सुना है, तो बहुत सरे हैंडरेज मुझे दिख रहे हैं, जिन् बूरे चावल की भूरी परद से एक सफेदरंग का powder निकाला, जब उन्होंने उस powder को निकाला, उस powder का नाम था gama original, जब उन्होंने इस powder की खोज की, तब उन्होंने इस powder पर बहुत सारे research की, studies की और उन्होंने ये पाया कि इस सफेदरंग के powder को अगर capsule के form में, tablet के form में 300 mg के dosage पर ले लिया जाए तो ये करिश्मे कर सकता है, हमारे शरीर पर चमतकार कर सकता है अनेकों बिमारियों से चुटकारा दिलवा सकता है अनेकों बिमारियां होने से हमें बचा सकता है सिर्फ जपैन नहीं नहीं, अमेरिका ने, यूके ने, थाइलेंड ने, ब्राजील ने कुदरत के इस शक्तिशाली अंटी आक्सिजेंट पर बहुत सारी research की, बहुत सारी studies की और यही सामने आया कि ये एक miracle है, ये एक चमतकार है, कुदरत का अनोखा तौफा है cholesterol से लेकर BP, sugar, thyroid, liver की समझ से आए, बहुत सारी immunity disorders या जो भी mass patient से related हमें issues आते हैं, liver के issues हैं, वो सब पर gama original काम करता है, दिल की बिमारियों से हमें बचाता है इसलिए विदेशों में gama original बहुत महंगे दामों पर बेचा जा रहा है बहुत सारी बड़ी बड़ी companyya हैं, अमेरिका में, जपैन में, थाइलेंड में, ब्राजील में, आस्ट्रेलिया में, जो gama original को अठाइसो से लेकर 5000 तक की कीमत पर भी बेच रही है जितने भी नए साथी यहां पर जुड़े हुए हैं मेरा उनसे निवेदन है कि वो एक बर research करें google पर और gama original के benefits के बारे में जाने, उसकी scientific studies को थोड़ा सा पढ़ें और अंतराष्ट्रिय ब्रैंड्स ढूंडे जो gama original को दावों के साथ बहुत ही महंगी दावों पर बेच रही हैं और यह gama original मेरी problem भी solve कर रहा था, यानि यह gama original thyroid issues पर भी काम करता है यह मैंने studies में पढ़ा, यह मैंने research की और gama original मुझे लगता है हर उस महिला की काम आ सकता है जो आज thyroid की बिमारी से पिड़ी थे क्योंकि दोस्तों 2018 में जब मैं इस बिमारी से गुजर रही थी, जब मैं इसके symptoms face कर रही थी, जब मुझे मोटापा हो रहा था मेरे पैरों में swelling हो रही थी, मेरे बाल जड़ रहे थे, मेरे skin खराब हो रही थी, मुझे चड़ चड़ापन हो रहा था, तब मुझे समझ में आया कि यह सिरफ मेरे साथ नहीं हो रहा मैंने data देखा कि हर 8 में से हर एक महिला को यह thyroid की बिमारी है और ज़ादा दुख मुझे इस बात का हुआ कि उन्हें मालूम भी नहीं है कि उन्हें यह बिमारी है नौर्मली तो यह thyroid की बिमारी जो है, यह दो categories में divide की जाती है, जिसे हम आम भाशा में बोल देते हैं hyperthyroid, hypothyroid यानि एक होता है पतला होने वाला thyroid जिसमें patient का weight बहुत ही कम हो जाता है एक hypothyroid जिसमें patient का weight बहुत ही जादा हो जाता है, तो common जादा जो common है वो hypothyroid है यानि मोटा होने वाला thyroid है वो जादा common है, अब हम इसे thyroid thyroid की बिमारी बोल रहे हैं, लेकिन मेरा फर्ज है, आज मेरा यह जो session है यह मैंने इसलिए रखा है तांकि मैं आपको इस बिमारी को थोड़ा सा medically समझा पाऊं तांकि आपको पता हो कि problem क्या है हमारे गले के अंदर एक thyroid नाम का gland होता है, जो butterfly यानि तितली की shape में होता है जिस तरह आप screen पर एक photo देख रहे हैं, गले पर ऐसे लग रहा है एक तितली बनी हुई है यह हमारे अंदर, हर किसी के अंदर यह gland होता है, जिस gland का नाम होता है thyroid gland अब इस gland का एक काम होता है, यह हमारे अंदर regulate करता है दो तरहा की hormones को मैं जानती हूँ थोड़ा सा medically मुश्किल हो रहा है, मैं कोशिश करूँगी बहुत आसान भाशा में आपको समझाओं लेकिन समझना आपके लिए बहुत जरूरी है क्योंकि अब इंडिया समझेगा, अब इंडिया अवेर होगा, अब इंडिया हर बिमारी को समझेगा, उसके symptoms को समझेगा, उसके treatment पर काम करेगा, कुदृती तरीकों से उसका उपचार करेगा, खुद को रोग मुक्त करेगा रोग मुक्त करने के लिए बिमारी को समझना बहुत जरूरी है कि हमें हर चीज के knowledge हो, उसका ग्यान हो, अब ये जो thyroid gland है, ये हमारे अंदर दो तरहां के hormones को regulate करता है, उन hormones का नाम है T3 and T4 hormones, अब ये जो hormones हैं, ये हमारे शरीर में बहुत सारे काम करते हैं, digestion में मदद करते ह हम जो भी खाते हैं, उसके nutrients अच्छे से absorb हो जाएं, उसमें मदद करते हैं, यानि metabolism में मदद करते हैं, हमारे अंदर blood में cholesterol का deposition ना हो, calcium का deposition ना हो, उसमें मदद करते हैं, हमारी हड़ियां मजबूत रहें, उसमें मदद करते हैं, kidney health में मदद करते हैं, kidney के स्वास्ते का ध थिहान रखते हैं, इवन की मा के पेट में जब बच्चा पल रहा होता है, तब ये हॉर्मोन उसकी ब्रेन की कपैसिटी को इन्हांस करने के लिए काम करते हैं, इसलिए प्रेगनिंसी में ये जो थाइरोड हॉर्मोन है, ये बहुत जरूरी हो जाता है कि उस महिला के अंदर प थाइरोड स्टिमिलेटिंग हॉर्मोन, यानि वो एक हॉर्मोन भेजता है इस ग्लैंड को कि T3 और T4 को रेगुलेट करो, उन्हें बनाओ, लेकिन कई बार इस ग्लैंड में किसी ना किसी तरह की प्रॉब्लम के कारण, या आप सोचिए इस थाइरोड ग्लैंड में कुछ न के लिए पूरा नहीं है, तब होती है TSH लेवल हाई, यानि होता है हाइपो थाइरोड इसम, जितने भी साथियों ने थाइरोड का टेस्ट करवाया होगा, आपने देखा होगा वहाँ पर एक रेंज होती है TSH की, यानि जो वो इंस्ट्रक्शन भेजे जा रहे हैं, वो बह हिपो थाइरोड हो चुका है, यानि अब होर्मोन बन नहीं रहा कुद्रती तरीके से हमारे अंदर, इसलिए डॉक्टर्स कह रहे हैं कि उस होर्मोन को, उस T3 होर्मोन को, उस T4 होर्मोन को आप दवाई के माध्यम से अपने अंदर डाल दीजिए, क्योंकि वो कुद्रती आ आपके अंदर से आपके थाइरोड ग्लांड से बन नहीं रहे हैं, सिंपल, यानि असान भाषा में समझिए, जो होर्मोन हमारे शरीर ने बनाने थे, थाइरोड ग्लांड ने बनाने थे, वो बना नहीं पा रहा, इसलिए बाहर से हमारे शरीर के अंदर वो होर्मोन किया जा रहा है वो मेडिसन और कुछ नहीं है वो मेडिसन T3 हॉर्मोन है वो मेडिसन हॉर्मोन है जो हमारे अंदर डाला जा रहा है जिससे अब यह मेडिसन लेना भी जरूरी हो जाता है डॉक्टर को देना जरूरी हो जाता है क्योंकि हमारा ग्लांट तो काम नहीं कर रहा ठीक हो जाए तो उनको कई सिम्टम्स दिखने लगेंगे अपने अंदर यानि वो थका थका महसूस करेंगे ध्यान से नोट कीजिए जिन्होंने कभी थाइरोड का टेस्ट नहीं करवाया वो ध्यान से नोट कीजिए अगर आपको लगता है कि आपका वेट अचानक से बढ़ा है कि कभी भी अचानक से लगा है कि एक महीने में दस किलो वेट बढ़ गया पांच किलो वेट बढ़ गया हो सकता है आपको थाइरोड हाइपो थाइरोड हो अगर आपको पूरा दिन ठका ठका फील होता है हो सकता है आपको हाइपो थाइरोड हो अगर आपकी स्किन ड्राय हो चुकी है आपके बार जढ़ रहे हैं और आपके periods irregular हो चुकी है तो हो सकता है आपको हाइपो थाइरोयड हो तो बहुत ज़रूरी है मैं बार-बार कहरी होंगी बहुत ज़रूरी है कि हम साल में एक बार इसका टेस्ट भी करवाएं अगर यह symptoms किसी को लग रहे हैं वो तो definitely test करवाएं वो तो immediately test करवाएं क्योंकि long term में अगर हम इन symptoms को ignore करेंगे तो long term में हमें दिल की बिमारी हो सकती है infertility यानि की conceive ना कर पाना ये problem हो सकती है महिलाओ में joint issues हो सकते हैं बहुत जल्दी यानि छोटी उमर में ही गुटनों की problem हो सकती है अगर thyroid की problem को hypothyroid की problem को आपने ignore कर दिया 60% ये data कह रहा है 60% महिलाओं में भारत में 60% महिलाओं को already ये hypothyroid की बिमारी है यानि कि देखा जाए तो almost हर घर में एक patient हो सकता है hypothyroid का ये बिमारी इतनी common है ये data कह रहा है और अगर आपको मालुम नहीं है तो ये उससे भी जादा खतरनाक है मेरी नजर में तो ह तरह में ठातर घर आओ की लेडान की सब्सक्ति गार को हुंट कर तो हो सकता है तो हमारे साथ हम समझ चुके है कि इसका टेस्ट कर Suchговा है से तेस्ट करवाना की इतना असानर है सिर। इक पल्ट टेस्ट है फुर्ट है टी असम लेवल ये पता लग जाएगा सिरफ थाईरोड करवाना है और किसी को symptom है वो immediately test करवाई क्योंकि मैंने कई बार देखा है कि लोग इसलिए thyroid की बिमारी से डरते हैं काफी मैंने क्लाइंट से बाद की वो कहते है मैं पूरी जिंदगी दवाई लेनी पड़ जाएगी मैं तो test ही नहीं करवाऊगा क्या यह सही तरीका है मैं चै तुम करके तो सबका reply आ रहा है कि यह सही तरीका नहीं है शाम जी सुमजी everybody is saying कि यह बिल्कुल गलत है कि अगर हम thyroid का test नहीं करवाते हैं यह सोच कर कि पूरी जिंदगी दवाई लग जाएगी लेकिन दोस्तों अगर मैं आप से कहूं कि thyroid नाम की बिमारी लाइलाज बिमार यह कुछ lifestyle changes करें तो आपका जो thyroid है वो ठीक हो सकता है वो naturally hormone produce कर सकता है आपको दवाई की जरूरत नहीं होगी आपकी दवाई बंध हो जाएगी तब आप क्या कहेंगे तब तो सब test करवाएंगे ही क्योंकि हमारे पास India में पहली बार एक ऐसा natural solution आ चुका है जिसका नाम है जिसने मेरा थाइरोटी किया जिसने मुझे रोगमुक्त किया जिसने मुझे एक confidence दिया कि हम पूरे देश को रोगमुक्त कर सकते हैं मुझे लगा कि अगर मैं disease free हो सकती हूं अगर मैं अपने hypothyroidism की बिमारी को treat कर सकती हूं थाइरॉक्सिन को 100 mg से दीरे दीरे मैंने 50 किया मेरे doctor ने खुद किया क्योंकि जब मेरे TSH level कम होने लगा तो उनकी मजबूरी हो गई मेरी दवाई कम करना उन्होंने मेरी दवाई को 100 से 75 किया फिर खुद बखुद 50 किया खुद बखुद 25 किया और फिर उसके बाद मैं उनके पास गई नहीं क्योंकि फिर मैंने खुदी उसे बंद कर लिया लेकिन मैं हर बार जब टेस्ट करवाती हूं मैं टेस्ट जरूर करवाती रही लगातार मैंने एक साल हर मही ने टेस्ट करवाया क्योंकि कई बार यकीन नहीं होता तो मेरा TSH हमेशा नॉर्मल आता था और अब तक मेरा TSH absolutely normal है सिरफ गामो और इजनॉल और कुछ lifestyle changes जो मैंने अडॉप्ट किये उन्होंने मुझे एक रोगमुक्त जीवन दिया तो पूरे इंडिया को इसलिए मैंने आपको meeting की starting में कहा था कि अपने friends को अपनी family को इस बिमारी के बारे में अवगत जरूर करवाएं और कुछ ऐसे natural tips जो आज मैं देने वाली हू उसको note करवाएं ताकि वो भी अपने जीवन को बहतर बना सके, स्वस्त बना सके, रोगमुक्त बना सके और मेरा mission पूरा हो सके आप सब के माध्यम से तो मैं बात कर रही थी अभी gamma originol की कैसे gamma originol hypothyroid पे काम करता है दोस्तों आपके सामने एक study आ रही है जो जपान में हुई आपके सामने लिखा हुआ है कि gamma originol कैसे hypothyroidism के patients को मदद करती है कैसे उनका TSH कम हुआ जब उन्हें 300 mg gamma originol दिया गया दोस्तों इस study में बात जो note करने वाली है वो यह है a single oral dose of 300 mg gamma originol यानि सफेद रंग का वो जो powder है राइस ब्रैंड का जिसको gamma originol कहते हैं उसको अगर 300 mg की single dose में ले लिया जाए और उन्होंने ये देखा कि जब उन्होंने हाइपो थाइरोड के subjects यानि उन patients को दिया तब उन्हें समझ में आया कि उनका जो TSH level है वो कम हुआ यानि कि उनकी body ने खुद बखुद naturally उस hormone को produce करना शुरू कर दिया जो वो करना भूल गया था और ये कैसे हुआ ये भी study में आप देख सकते हैं पढ़ सकते हैं ये हुआ not through pituitary जो मैंने अभी बताया कि वो instruction भेजता है बट through hypothalamus हमारे दिमाग में एक control system है जैसे computer में cpu होता है वैसे हमारे दिमाग में hypothalamus नाम का control system है जिसे हमारे दिमाग का पूरी body का manager बोलते हैं hypothalamus तो उस hypothalamus से instructions दिलवा कर उस hypothalamus से thyroid gland को सीधे instructions गए तो जाके तो जाके उस thyroid gland ने T3 और T4 hormone जो वो बनाना भूल गया था उसे दुबारा बनाना शुरू कर दिया यानि कि root cause बर काम किया गामो और इस नौल ने इसलिए ये scientifically proven solution है natural solution है जो hypothyroid की बिमारी से हमें बचाता है जैसे मैंने आपको समझाया कि ये इसका mechanism of action है hypothalamus के through काम हो रहा है और जो करना भूल गया था thyroid gland यानि T3 T4 hormone को release करना जो हमें दवाई के माध्यम से लेने पड़ रहे थे अब वो release हो रहे हैं खुद बखुद हमारी body के माध्यम से हमारे thyroid gland के माध्यम से कुदरती तरीके से क्यों क्योंकि gamma originol की absorption hypothalamus में हुई है और उसने उससे ऐसा करवाया है और ये तब होगा जब gamma originol की single dose ली जाएगी as per the study और मैंने study को बहुत अच्छे से study किया बहुत detail में इसके गई और even जहां पर study हुई वहां पर भी मैंने emails लिखी उसका पूरा thesis मंगवाया और देश के जाने माने doctors को भेजा कि आपका क्या opinion है इसके बारे में और दोस्तो मैं हरान रह गई मैंने सरफ mail की थी Dr. SP बेउत्रा को study के बारे में मैंने सरफ उन्हें एक information दी थी वो नहीं जानते मैं कौन हूँ या मैं किस mission पर काम कर रही हूँ लेकिन उन्होंने अख़बारों में statement दी कि हाइपो के मरीजों के लिए गामो औरिजनौल एक effective कुदरती solution है उस बिमारी को treat करने के लिए उसे cure करने के लिए तो ये एक therapeutic agent है for the treatment of hypothyroidism और ये doctor कौन है ये doctor SP बेउत्रा गंगाराम hospital के medicine expert है गंगाराम hospital न्यू डेली का नाम किस किस ने सुना है एक बार आप video में ऐसे hand raise कर सकते ह है गंगाराम hospital का नाम किस-किस ने सुना है new Delhi कांती देवी जी ने सुना है बहुत सारे साथियों ने बहुत जल्डी hand raise है जिए जो दिख रहे हैं तो बहुत सारे साथियों ने गंगाराम लोकेश जी ने सुना है जेतिंदर गुपता जी दाश्रा जी ने सुना है तो obviously it's a very तो वहां के डॉक्टर ने बोला है कि थाइरोइड लाइलाज बिमारी नहीं रहा जब से गामा ओरिजनौल इंडिया में आ चुका है आप देखे हाइपो थाइरोइडिजम के लिए गामा ओरिजनौल को सवीकृति इस तरह के टाइटल के साथ डॉक्टर की स्टेटमेंट के स इस तरह के न्यूल्स मुझे देखने को मिली इस तरह के आर्टिकल्स मुझे देखने को मिले और मुझे बहुत खुशी हुई कि देश के बड़े-बड़े डॉक्टर्स आज नैचरल उक्चार की अवेरनेस कर रहे हैं ताकि लोग एक रोगमुक्त जीवन जी सकें और ऐसे डेली-NCR से एक लीडिंग डॉक्टर आज हमें एक वीडियो क्लिप शेयर कर रहे हैं उन्होंने हमें एक वीडियो क्लिप बहजी और उन्होंने अवेर किया लोगों को कि कैसे गामोरिजनॉल हाइपो थायरोइड के पेशिंट को मदद कर सकता है एक बार उनके वीडियो क् मैं जरूर यहां पर हुए वीडियो क्लिप सुनाना चाहती हूं आपके वीडियो क्लिप सुनाना चाहती हूं तो डॉक्टर योगेश शिर्मा जी का कहना है मतलब शायर हो सकता है कि अवाज कम हो लगी हो वीडियो में तो मैं आपको एक बर हिंदी में बताना चाहती हूं इन्होंने कहा है कि I recommend this medicine this gamma-orisonol for the patients of hypothyroidism यानि thyroid के patients इन्होंने sugar के patients को भी बोला gamma-orisonol लेने के लिए thyroid के patients को भी बोला और साथ में उन्होंने ये भी बताया क्यों वह बोल रहे हैं क्योंकि एक anti-oxidant है इसके metabolizing effects हैं ये heart को protect करता है cholesterol को कम करता है और multiple इसके benefits हैं इनकी video आपको मेरे channel forever healthy with isha पर मिल जाएगी यानि कि मैं dr. योगे शिर्मा जी का बहुत बहुत धर्निवाद करती हूँ कि उन्होंने hypothyroid और sugar के मरीजों के लिए gamma-orisonol जैसा खुदरती जो विकल्प है उसके बारे में लोगों को aware किया तांकि लोग डरे ना या thyroid लाई लाज बिमारी है वो टेस्ट करवाने से न डरे वो ये न सोचें कि अगर मैं ने टेस्ट करवा लिया मुझे थाइरोड निकल गया पूरी जिंदगी दवाई ले पड़ेगी पूरी जिंदगी डॉक्टर पास जाना पड़ेगा हर महीने टेस्ट करवाना पड़ है अगर कोई patient है thyroid का है hypothyroid का अगर वो अपनी दवाई के साथ जो वो थाइरोक्सिन ले रहा है जिस तरह मैंने मैं ले रही थी जब मैंने दो capsule gamma baptismal के लेना शुरू किया और जब वो अपनी दवाई के साथ उसे शुरू करेगा साथ में उस दवाई कि monitoring करेगा तो वो doctor की मदद से अपने आप अपनी दवाई को कम कर लेगा और साथ ही साथ ही साथ वो उस दवाई से completely मुक्ती पा सकता है कुछ ही time में मुझे पुरा यकीन है कुछ ही time में वो अपनी दवाई से मुक्ती पा सकता है अगर वो अपनी दवाई के साथ 2 capsule gamma-orisonol के शुरू कर ले और दोस्तों ये 2 capsule gamma-orisonol के शुरू करने से आपको किसी को डरना नी चाहिए घबराना नी चाहिए क्योंकि ये एक nutraceutical है भारत सरकार ने बोला है कि gamma-orisonol notification भी आपके सामने आ रहा है कि gamma-orisonol एक nutraceutical है यानि कि एक ऐसा भोजन है जिसके medical benefits है हर इंडियन इसे ले सकता है इसका कोई side effect नहीं है अगर कोई बिमार है वो भी ले सकता है अगर कोई स्वस्थ है यानि उसे इस बिमारी से बचना है अपनी सुरक्षा करनी है अपने लिए उसे health guard चाहिए तो वो gamma-orisonol ले सकता है बिना किसी की prescription के बिना किसी डर के और specially आज मैं hypothyroid के patients को कहना चाहूंगी कि वो 2 capsule gamma-orisonol अपनी दवाई के साथ जोड़ दें किसी भी time वो ले सकते हैं दिन में खाने के साथ लें ताकि इसके absorption अच्छे से हो क्योंकि ये खुद भी खाना है इंडिया में ये gamma-orisonol पहली बार available है 2020 से इंडिया में gamma-orisonol एक affordable price पर मिलने लगा है आप खुद research कीजिए कहां से आपको मिलेगा आप खुद देखिए कहां से आपको इंडिया में ये product मिल सकता है एक ही company से बनाती है AP Organics Limited धूरी और एक ही company से market करती है RCM जो की इंडिया की leading direct selling company है तो आप थोड़ी से research खुद भी कीजिए आप देखिए international brands को आप देखिए इसकी scientific studies को और आप RCM नाम के platform से इस product को एक affordable price पर पास सकते हैं लाखों लोगों ने आज की date में गामो और इसनों लेकर अपने जीवन को बहतर किया है और specially जब मैं आज हाइपो थाइरोइड नाम की बिमारी पर चर्चा कर रही हूं इवन की हाइपर थाइरोइड पर भी इसके results हमें मिले है हाइपो थाइरोइड नाम की बिमारी पर तो multiple results हैं मैं आपको बताना चाहती हूँ बहुत सारे साथी हैं चाहे वो सुनीता जी है, नागराज जी, श्वेता जी, कमलेशवर जी, मुराज जी ये सभी, सभी ने अपने थाइरोइड की बिमारी से छुटकारा पाया है यानि कि जब इन्होंने दवाई के साथ गामो औरिजनॉल को क्लब किया काफियों की दवाईओं की dosages काफी low हो चुकी है यानि कि ऐलोपेथी दवाईड की dosage कम हो चुकी है और काफियों की दवाईड चूट भी चुकी है गामो औरिजनॉल के माध्यम से तो बहुत सरे ऐसे साथी है कई बार जोब TSH लेवल बहुत ही margin पे आता है यानि कि थाइरोइड की warning आती है तब बीना दवाई के क्योंकि अभी patient की दवाई तो शुरू हुई नहीं बीना दवाई के वो जब सिर्फ गामो और इसनों ले रहे हैं तब तो वो automatically control हो रहा है ये मैंने results के माध्यम से देखा है लेकिन अगर कोई 10 साल से thyroid की दवाई ले रहा है तो उससे थोड़ा time लग रहा है वो time एक साल भी हो सकता है उनकी दवाई धीरे-धीरे कम हो रही है तो वो इस परहां अपने शरीर पर, अपनी body पर, अपने lifestyle पर depend कर रहा है लेकिन आज मैं आपको आगे जाकर कुछ ऐसा बताने वाली हूं कुछ ऐसे natural tips बताने वाली हूं जिससे हम results को बहुत जल्दी fast कर लेंगे गामोरिजनौल के माथिम से तो वो बताने से पहले एक बार एक video ज़रूर प्ले करना चाहूंगी जो मैंने compile की है Health Guard YouTube चैनल से जहां पर बहुत सरे users के testimonials आए है on the disease of hypothyroid जिस पर आज हम बात कर रहे हैं तो इसे आम भाशा में आज आप जान चुके हैं कि thyroid की बिमारी actually thyroid तो gland है लेकिन thyroid की बिमारी है hypothyroidism यानि मोटा होने वाला thyroid जो जादा तर होता है तो ये लोग जो हैं जो आम भाशा में इसे thyroid की ही बिमारी बोलते हैं तो it's okay let's see वो किस तरहां बता रहे हैं कि कैसे उन्होंने benefit पाया gamma original के मध्यम से अपनी बिमारी पर पांच महने से हम भी उरुद्लाव गामा दे रहे हैं और उनका फैरेट आट बाइंड एकाउन था इससे पहले और अभी का जो थैरेट चेक करके लाया मैंने ये चार बाइंड जा रहे हैं वो साइट आले थैरेट का टेस्ट करवाया था इसने की मेरा थैरेट 6.430 था मैंने जो है मुझे सिक्सियर्ज होगे थारेट की प्रॉब्ल्म को मुझे ये हेल्फ कार्ट गामा औरिजॉन कैप्सुल मिलें और मैंने वन बन से खाना स्टाट किया है आज मैंने टेस्ट कर वाया अपना तो मैंने आल ओवर सारा करवाया तो बिल्कुल नॉर्मर आया कुछ भी नहीं है मैंने रिपोर्ट करवाई थी उस रिपोर्ट में मुझे थाई राइड बताया गया तो आज के डेट में करेव 6 महिना से हम थाई राइड का दवाई तो आज गामा ओरिजिनल के सेवन से मुझे आज थाई राइड बहुत नॉर्मन लेबल पे आ गई है उनको दिया और इसका काफी बढ़िया रिस्पॉंस मिला उनकी जो सुम्झी दवाती धेजरेब खत्म हो गई है इस तो मैं सिल्प गामा उरिजिनल के बदॉलत तो साथ पाई ही तरिवन तीन महीने पहले मेरे पते छोटी एक बच्ची आइटी पेशन के रिसमें गारासा मुझा उसको थारीट का प्रॉब्लम था गामा ओरिजिनल स्टार्ट तंदी के बादूस को तरिवन पंज़ा दिन में ही फरक पढ़ना चालो हो गया थाराइड बहुत प जिनको थारेड का प्रॉब्लम था और गामा ओरिजिनल लेते हुए मैंने अपने वेट को बहुत कम किया है कि इसानिक्ट प्रॉब्लम था गृटि अथा है प्रिजिन्द को थारीट था साल से खत अब ही थारेड का फाली नहीं ले रहे स्रिप अलल्ल फर घामा प्रोब्लम मेरा जो पहला प्रोब्लम था वो थाराइड पहले ग्यारा परसेंट हुआ करता था जिसमें मेरा भी नॉर्मल हो चुका है कम से कम तर डेढ़ सो बेक्ति को हमने ठीक किया थाराइड मैं थाराइड का पेशन्ट था लॉक्डाउं का समय मुझे यह चीज रिटेंट हुआ था था जिसका मेरा बस डॉक्टर का अलड़ी जो रिपोर्ट भी है याज थाराइड मेरा पास नहीं है क्यों मैं थाराइड से कंप्रेटली बिना दावा चुट काना पाच उकाओ यह सभी टेस्टिमोनियल्स हमने आपको एक शॉट वीडियो दिखाई है यह सभी टेस्टिमोनियल्स डीटेल में हेल्थगार यूट्यूब चानल पर उपलब्ध हैं आई होप आवाज सही आरी होगी लिगिन चैनल पर पर आवाज सही है कई बड़ जूम पर प्रॉब्लम आ जाता है तो जैसे आपने बहुत सारे टेस्टिमोनियल्स देखे और मैंने आपको बताया है एसे और बी टेस्टिमोनियल्स हैं कि गामो औरिजनौल के मद्यम से लोगों ने अपने थाइरोड की बिमारी से रहत पाई है और जैसे मैंने आपको बताया फर्स टाइम इंडिया में गामो औरिजनौल एक ऐसी कंपनी के माध्यम से उपलब्ध है जो एक मिशन पर काम कर दी है पूरे देश को सस्त बनाने के मिशन पर तो वो आप थोड़ी सी अपनी रिसर्च करी और अपनी जिंदगी में गामो से जुड़े हुए हैं तो मैं हीरो हूँ हीरो हूँ तो यह डेफिनेटली हीरो है खुद को रोगनुक्त बनाने के लिए खुद को हमेशा स्वस्त बनाने के लिए हमारा यह product हमारा साथ देता है लेकिन जो लोग already कोई ना कोई दबाई ले रहे हैं चाहे वो thyroid की है anxiety की है BP क लेने से अपनी दवाइओं की डोजज़ को कम करना पड़ेगा क्योंकि नैचरली आज हमने थाइरोइड को पूरा समझा हमें मालूम है कि नैचरली कुछ हमारे अंदर ही गड़बढ हुई है जिसके और ये बीमारी हुई है तो वो जो गड़बढ है वो ठीक हो रही है क्यों वहार से supply कर दिया और problem solve वो जड़ से उस problem को cure कर रहा है और जैसे मैंने आपको बताया कि RCM नाम के platform से एक इंडिया की top direct selling company से ये product available है इंडिया में और ये company consistency पर भी ये offer में दे रही है अपने plan में इस अगर कोई साथी 6 मीने लगातार gum और इस नोल लेता है तो उसे free भी मिल है तो ये definitely आप वहां की जो distributors हैं उनसे इसकी information ले सकते है और अब मैं आपको बताने जारी हूं कि गांगो रिजनॉल के साथ हमें कैसा lifestyle रखना है तांकि results जल्दी आए कई बार हमारी जो hypothyroid की बिमारी है वो बहुत लंबी होती है कईों की 10-10 साल से दबाई चल रही है क् कि doctors तो यही कहते थे कि पूरी जंदगी आपको दबाई लेनी पड़ेगी क्योंकि आपको आपकी body ने वो hormone बनाना बंद कर दिया है तो इसलिए आपको पूरी जंदगी उसे बाहर से hormone देना पड़ेगा दबाई के माध्यम से तो अब मैं आपको बताने जारी हूं कि ऐसा lifestyle plan जब हम गामो औरिजनौल के साथ उस plan को जोड़ देंगे तो definitely हमको result बहुत जल्दी आने लगेंगे तो मैं आप सबसे request करूंगी कि अपनी डायट में थोड़ा सा pink salt जिसे हम सेंधा नमक भी कहते हैं pink salt कहते हैं उसे हम जरूर add करें तो हर रोज सुबह अगर हो सके एक कौन सा rice bran oil लेना चाहिए उस पर भी मैं already हमारे त्यूजडे के gamma learning webinar में बता चुकी हूँ वह आपको healthguard youtube channel पर पूरी video मिल जाएगी तो rice bran oil का इस्तिमाल करें healthguard rice bran oil का इस्तिमाल करें साथ में अभी गर्मियों का मौसम है घडे का पानी पिए घडे में रखें पानी और घडे का पानी पिए इससे भी आपका thyroid gland stimulate होता है आप हैरान रह जाएंगे कि मिट्टी में भी कुछ ऐसे anti-oxidant होते हैं जो हमारे gland को stimulate करते हैं त अबा जी कह रही है वो अलड़ी घडे का पानी निर्मला जी भी रमेश चंदर शर्मा जी भी सुप्रिया चौदरी जी भी वो अलड़ी घडे में रखा पानी पीते हैं अगर वो पी सकते हैं तो हम भी पी सकते हैं तो जो नहीं पीते उनसे request है कि वो घडे में रखकर पान पीएं यानि वह पानी ठंडा भी होगा और वह आपके थाइरोड ग्लाइन को भी आक्टिवेट करेगा चाय कॉफी का सेवन कम करें क्योंकि वह हमारे थाइरोड ग्लाइन के लिए अच्छा नहीं है अगर हम बहुत ज़ादा चाय पी रहे हैं या बहुत ज़ादा कॉफी पी कि आई सेमर की जो गाइड लैंज आई है उनमें अब यह सामने आया है कि हमें अनाज कम खाना है सबजियां और प्रूट्स जादा खानी है और अनाज भी मिलेट्स यानि बाजरा इस तरह के अनाज लेने हैं रागी जवार जो हम पहले घाते थे जो हमारे पूरवज घाते तो इस तरह कानाज हमें खाना है साथ में हमें हमें हेल्दी फ्याट्स लेने है यानि कि राइज ब्रैन ओईल का सेवन के साथ साथ हमें कुछ ड्राइफ्रूट्स नट्स वो कौन से लेने है वो आपको बताती हूं कुछ इम्पॉर्टेंट भोजन अभी आप इसका स्क्री हमारे थाइरोड ग्लाइन को स्टिमूलेट करने के लिए क्योंकि वो सीधा वो हॉर्बॉन प्रड्यूस करवा रहा है हाइपो थैलमेस के माध्यम से यह साथ में कुछ ऐसे न्यूट्रियंट्स हैं अगर वो हमारी बोडी में आए तो यह प्रॉब्लम शायद हमें आए ही और अगर यह प्रॉब्लम है तो उसमें जब गामा ओरिजनॉल मिला दिया जाएगा तो रिजल्ट्स हमें बहुत फास्ट आएंगे थाइरोड की प्रॉब्लम आयोडीन की कमी से होती है तो हम अपनी डाइट में आयोडीन वाला आयोडाइज यानि सॉल्ट आड़ करें के लिए आप पपीते के बीज खा सकते हैं पपीते के बीज अगर एक चमच पपीते के बीज आप भीगो कर खा ले तो यह आपके थाइरोड ग्लाइन के लिए बहुत अच्छा है हारी फाइबर फूट्स आपको खाने आए मैं आपको फूट्स वेजेटेबल्स होल ग्रें वो एक्टिवेट नहीं हो पाता, वो हॉर्मोन प्रड्यूस नहीं कर पाता, तो हमें सीलियम रिच फूड्स खाने हैं, जो लोग सफेज चावल खाते हैं, हो सके तो वो ब्राउन राइस खाएं, ब्राउन राइस में नाचुरली सीलियम होता है, सनफलार सीड्स खाएं, तो तो भी आप एक चमच भीगो के खा सकते हैं, यानि एक हफ्ता आप पंकिन सीड्स खा लें, पपीती के बीच खा लें, एक हफ्ता संफलार सीड्स खा लें, जिसमें सीलियम होगा, ताइरोसीन नाम का एक नूट्रियंट होता है, वो भी हमारे थाइरोड ग्लांड को स्टिम आप अपने जो डाइट है उसमें आयोडाइस सॉल्ट आड कर लें, सीलियम रिच फूड एड कर लें, ब्राउन राइस आड कर लें, फाइबर आड कर लें, और गामा और रजनल तो अपना काम कर ही रहा है, तो ये फूड्स आप आड कर लें, तो आपको रिजल्ट बहुत जल्दी आएंगे, साथ में जो हमेशा मेरी हर मीटिंग में जो एक स्लाइड होती है कि आपको एक्ससाइज जरूर करना है, आपको फिट रहना है, चालीस मिनट की रेगुलर फिजिकल अक्टिविटी आपको जरूर करनी है, और अभी मैं योगा पर भी बहुत फोकस कर रह वो भी आपके लिए बहुत बेनिफिशल है, तो एक घंटा अपने लिए जरूर निकालें, जिसमें आप 40 मिनट का का अडियो एक्ससाइज कर सकते हैं, कोई एक्ससाइज साइक्लिंग, जुंबा, वाकिंग, बहुत सारी एक्ससाइज है, और बीस मिनट योगा, सिर्फ इत झाली